हलो फिर्स वल्कम पैक टूमाइच चैनल माइनी मुष्ट दंदनी और आतमें बनाने लिए सन्य के फूल यह स्पिर्ट यह खान में बहुत ही टेश्टी होते हैं आप लोग इस रेश्पी को जरूर ट्राय करें और अगर आपको यह में रेश्पी अच्छी लगते हैं तो मेर अगa से गरं मसाली सर्शोव जीरा और काणि में हम लोग इसका मारेक पेष्ट पना लेना है स्ँएक अस्अगफ पनाने करें लिए हम लोग जनेक काशाव नमत हल्दी मेथी और तड़का लगाने के लिए और जो मैंने आपको Lord मुशलों के लिए उसका हम लोग पेष्ट तिल गरम हो चुका है अब इसमें हम लोग मेसी और राह का तढ़का लगा देंगे हम लोग की राह चटक चुकी है अब इसमें हम लोग मसाले डाल देंगे आले डालने के बाद इसमें हमें हंदी डालतेंगे और नमक डालतेंगे स्वाता जुशार और इसको अमक चलाते हैं भूल लेंगे मसालों को आपको बराबर चलाते रहना है वर्नाव नीचे से जलने लगेंगे अब तीक सेट्टे हो अमलोग के मसाले बुन रहे हैं उनको यसे चलाते हुए अच्छे से बुनना है अब इसमें अमलोग साफ को डाल देंगे साको डालने के बाद इसको अमलोग को चला लेना है कुसी केन के लिए इसको चलाते हुए भुन लेना है हमलोग के साथ बुन चुका है अब इसमें अमलोग थोड़ा सा पानी डाल देंगे ज्यादा नहीं अकको बस इसमें अंधर कलास पानी डालना है और फिर इसको मिला लेन चोड़ देंगे उबालाने के लिए सब्जी में उबाल आचुका अब इसमें हम लोग अचार टाल डाल देंगे उसके बाद इसको हम लोग मिला लेंगे और लोग फ्लेम पे इसको ड़क के पकनी के लिए छोर देंगे इसको हम लोगों को बीच पीच में देखे रहा है कि हम लोगों का साग गला की नहीं हम लोगों का साग गल चुका है अभी मैंने गैस का फ्लेम पेस्ट कर दिया है ताकि इसमें जो भी एक्ष्ट्रा पानी है वो सूख जाए कि जो साग होता है वो सूखी अच्छी लगती है अकर उसमें पानी रहे जाती है तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है देख सकते हो लगवगी सूख चुका है अभी एक कुछ सिकेन बाद खाने के लिए त्यार हो जाएगा हम लोगों का साग रेडियो चुका है अब हम लोगो गैस का फ्लेप आफ कर देना है तो प्रेंड मेरे टीश देसा सनी के फूल का साग त्यार हो चुका है मैं आप इस लोग से बोल लूँगी कि आप इस रेस्क्री को जलू ट्राय करें और अगर आपको यह में रेस्पी अच्छी लेंगे तो मेरे वीडियो पर कमेंट कर गए तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्ट वे में तब तक के लिए रेक्यार फ्रेंज